नमस्कार आप सभी को, कैसे हैं आप सब। आज फिर मैं आप सभी के सामने एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी के साथ आई हूँ। तो आज मैं आप सभी के लिए chicken seekh kabab curry लेकर के आई हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
Chicken seekh kabab curry बनाने के लिए मैंने आठ से दस पीसेस chicken seekh के लिए हैं। सूखे मसाले में मैंने चार से पाँच छोटी इलायची ली है, दो से तीन तेज़पत्ता लिया है, आठ से दस लौंग लिए हैं, दो से तीन छोटे टुकड़े दालचीनी के लिए हैं और दो बड़ी इलायची ली है। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने चार प्याज लिया है जिन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया है। मैंने पांच बड़े टमाटर लिए हैं जिनकी मैंने प्यूरी बना ली है। तीन से चार टेबल स्पून मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और अगर आप ग्रीन चिली लेते हैं तो आप two tablespoon green chilli paste ले सकते हैं। मैंने बीस काजू को गर्म पानी में भिगो के रख दिया था आधे घंटे के लिए और उसका मैंने एक फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। वन टीस्पून मैंने गरम मसाला लिया है, वन टीस्पून पिसी धनिया ली है, वन टीस्पून मैंने दालचीनी पाउडर लिया है, वन टीस्पून मैंने जीरा पाउडर लिया है और टू टीस्पून मैंने कश्मीरी पाउडर लिया है। वन टीस्पून मैंने नमक लिया है, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। वन टेबल स्पून मैंने बटर लिया है और फोर टू फाइव टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है।
तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई ली है, गैस ऑन कर दिया है। तो सबसे पहले मैं अपने seekh kabab को रोस्ट करूंगी। पहले बटर डालूंगी और बटर के साथ ही मैं इसमें वन टीस्पून ऑयल डालूंगी। और अभी मैं इसमें ये अपना chicken seekh kabab डालूंगी और इसे थोड़ा सा रोस्ट करूंगी। हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है जिससे इसकी सॉफ्टनेस ना जाए। इसे लगातार चलाते हुए ही रोस्ट करेंगे जिससे कि हमारा chicken seekh जो है वो इवनली ही रोस्ट हो और बहुत ज़्यादा इसे हमें रोस्ट नहीं करना है। तो ये हमारा chicken seekh जो है वो रोस्ट हो गया है। हमें इतना ही रोस्ट करना है। ये हमें रोस्ट हो गया है। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। मैंने chicken seekh निकाल लिया है। मैं इसी में अभी टू टेबल स्पून ऑयल और डालूंगी और अब मैं इसमें सूखे मसाले डालूंगी अपने और इन्हें रोस्ट कर लूंगी। ये प्याज जो है ये मैंने कद्दूकस में घिसी हुई है, तो मैं इसमें ये डालूंगी।
ऐसा करने से हमारी जो ग्रेवी होती है बहुत स्मूथ बनती है। तो मैंने इसे प्याज को कट नहीं किया है, इसे कद्दूकस में घिस लिया है। प्याज हमें ब्राउन होने तक भूनना है। प्याज हमारा भुन गया है, तो अब मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूंगी और इसे भी भून लूंगी। तो लहसुन अदरक भुन गया है, तो अब मैं सबसे पहले रेड चिली पाउडर डालूंगी, इसी धनिया डालूंगी, गरम मसाला डालूंगी, दालचीनी पाउडर डालूंगी, जीरा पाउडर डालूंगी और नमक डालूंगी और सभी को अच्छे से भून लूंगी। ये मैंने टोमेटो प्यूरी बना के रखी है, तो मैं इसमें टोमेटो प्यूरी डालूंगी। मैं इन सभी को अच्छे से भून लूंगी। ऐसे ढक्कन से ढक करके पाँच मिनट तक छोड़ दूंगी ऐसे ही भुनने के लिए। जब से हमारा मसाला भुन रहा है तो मैं दूसरी साइड एक कप पानी गर्म कर लेती हूँ अपनी ग्रेवी के लिए, ग्रेवी में डालने के लिए। पाँच से सात मिनट हो गया है, तो चलिए एक बार मसाला चेक कर लेते हैं। ये देखिए मसाला हमारा कितना अच्छा भुन गया है। मसाला हमारा भुन गया है। तो मैंने काजू को आधा घंटा भिगो करके और फिर उसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लिया था, तो मैं वो उसमें ऐड करूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और हमने जो पानी गर्म किया है अब मैं इसमें वो पानी डाल दूँगी और ढक करके इसमें उबाल आने तक के लिए छोड़ दूंगी। तो चलिए चेक करते हैं। देखिए उबाल आने लगा है। तो अब मैं इसमें अपना जो मैंने सीख को रोस्ट किया था वो डालूंगी।
और ढक करके पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पकाऊंगी। चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारा chicken seekh kabab curry बहुत ही अच्छा बना है। तो अब इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए ये मैंने सर्व कर लिया है। तो चलिए अब इसमें स्पेशल तड़का लगाते हैं। ये मैंने देसी घी गरम कर लिया है वन टीस्पून। अब मैं गैस बंद कर दूंगी और अब मैं इसमें डालूंगी ये लाल मिर्च सूखी हुई, इससे इसका स्वाद बहुत बढ़ जाएगा। और ये मैंने ये कलर के लिए लिया है देगी मिर्च, वो डालूंगी और इसको अच्छे से चला दूंगी। और बस जल्दी से अब मैं इसमें तड़का लगा देती हूँ। मैं इसी में कुछ मिंट की पत्तियाँ डालूंगी। तो chicken seekh kabab curry हमारी बन गई है। एक बार आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करिए, बहुत ही यमी होती है ये। और खा के मुझे बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे मेरे आने वाली वीडियो आपको तुरंत दिखे। Thank you.